हे दोस्तों, welcome back to new video. So मेरे पास है यहाँ पे एक बोरवेल मोटर का पैनल जिसका वायरिंग जो है वो जल चुका है और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे इस पैनल का आपको दोबारा से वायरिंग करना है। इस पैनल में अभी कोई भी वायरिंग नहीं है, आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने सभी वायरिंग जो जला था वो बाहर निकाल दिया। और यहाँ पे मैं आपको वायरिंग करने से पहले कुछ यहाँ पे इसके जो पार्ट्स है वो बता देता हूँ, इसके काम क्या है और नाम क्या है। सबसे पहले आता है हमारा एम्पियर मीटर। एम्पियर मीटर का काम होता है हमारा जो मोटर कितना करंट ले रही है वो आपको यहाँ पे शो करेगा, यानी कि कितना एम्पियर ले रही है वो आपको इस मीटर में शो होगा। इस मीटर के बाद में आता है हमारा वोल्ट मीटर। वोल्ट मीटर के अंदर आपको कितनी आपके घर में वोल्टेज आ रही है वो आपको यहाँ पे शो होंगी। और यहाँ पे आपको फिर एक इंडिकेटर मिल जाता है जो कि हमारे पैनल के अंदर सप्लाई आ रहा है उसको इंडिकेट करेगा, जो कि एक रेड वाला इंडिकेटर लगा हुआ है। उसके बाद में आपको यहाँ पे मिलता है एक्स्ट्रा स्टार्ट करने के लिए एक पुश बटन। इस पुश बटन का काम होता है अगर आपका मोटर जाम या फिर लो वोल्टेज रहता है तो आप इस बटन को पुश करके मोटर को ऑन कर सकते हैं। उसी के बाद हमें यहाँ पे मिलती है एक MCB। MCB से हमारी मोटर ऑन और ऑफ होंगी। तो यहाँ पे हमारी जो MCB है वो 10 एम्पियर की लगी हुई है, क्योंकि इस पैनल पे जो मोटर है वो 0.75 HP का मोटर लगा हुआ है, यानी कि 0.75 HP का, यानी कि पौन का मोटर लगा हुआ है। और इस पैनल के अंदर यहाँ पे हमें कनेक्शन करने के लिए चीनी की प्लेट मिल जाती है जो कि ख़राब हो चुकी थी, तो मैंने यहाँ पे जो इसे चेंज कर दिया है। और साथ ही हमें यहाँ पे कैपेसिटर मिलती है, जो ये ब्लैक कैपेसिटर है ये स्टार्टिंग कैपेसिटर है। इसकी जो वैल्यू है वो 120-150 MFD है। इसके जगह आपके पास में एल्यूमिनियम का कैपेसिटर भी हो सकता है, मेरे केस में यहाँ पे प्लास्टिक का कैपेसिटर है। उसके बाद आपको यहाँ पे मिल जाता है रनिंग कैपेसिटर जो कि 50 UF का है, यानी कि माइक्रोफेरेड का। तो यहाँ पे ये भी कैपेसिटर मैंने चेंज किया हुआ है, इसका जो कैपेसिटर था वो पहले ख़राब हो गया था। तो चलिए हम सबसे पहले यहाँ पर जो कैपेसिटर है और यहाँ पे जो तीनों चीज़ें हैं मैंने इसे चेंज कर दिया है। कैपेसिटर यहाँ पे जो है ये ख़राब हो चुका था, तो यहाँ पे मैंने जो है 50 MFD का हैवेल्स कंपनी का कैपेसिटर लाया है, जिसको मैं यहाँ पे इस पैनल में लगाऊंगा, क्योंकि जो पुराना कैपेसिटर था वो ख़राब हो गया था, उसका वैल्यू जो है वो लो हो गया था। यहाँ पे जो चीनी की कनेक्शन प्लेट है ये भी ख़राब हो चुकी थी, तो इसको भी मैंने यहाँ पे चेंज कर दिया है। और साथ ही यहाँ पे जो ग्रीन पुश बटन है ये भी यहाँ पे ख़राब हो चुका था, तो मैंने इसको भी जो है यहाँ पे चेंज कर दिया। अगर आपके पैनल में कोई पार्ट ख़राब रहता है तो आपको उसे जो है चेंज कर देना है और उसकी जगह न्यू वाले पार्ट लगा देना है। आप चलिए सबसे पहले हम इसका वायरिंग स्टार्ट करने से पहले इसके कैपेसिटर को इस पैनल के अंदर फिट कर देते हैं। सबसे नीचे मैं यहाँ पे लगाऊंगा रनिंग कैपेसिटर, उसके बाद में हमारा एक स्टार्टिंग कैपेसिटर आएगा, उसी के ऊपर आपके पैनल में जो भी स्टार्टिंग रनिंग कैपेसिटर है आप वो लगा सकते हैं। यहाँ पे इसके ऊपर हमें एक पट्टी मिल जाती है जो कि कैपेसिटर को लॉक करके रखती है, और इसी के साथ यहाँ पे हमें एक बोल्ट मिल जाता है और उसका एक छोटा सा यहाँ पे नट मिलता है। तो आपको ये नट को लगा लेना है और अच्छी तरीके से इसे जो है टाइट कर देना है।
नट को टाइट करने के बाद में यहाँ पे हम इसका जो है वायरिंग स्टार्ट करेंगे। लेकिन वायरिंग स्टार्ट करने से पहले आपको यहाँ पे मैं एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ, इस पैनल के अंदर किसी भी प्रकार का कॉन्टेक्टर यहाँ पे यूज़ नहीं किया जाता है। अभी आप जो इमेज में कॉन्टेक्टर देख रहे हैं इस टाइप का इस पैनल में अंदर कोई भी कॉन्टेक्टर यूज़ नहीं किया जाता, क्योंकि ये पैनल बहुत ही लो कॉस्ट का होता है, यानी कि ये जो है मोटर के साथ में फ्री आता है। अगर आपको कॉन्टेक्टर वाला पैनल लेना है तो वो आपको अलग से परचेस करना होगा, जो कि 15 से 2000 के बीच में आता है। तो इस पैनल के अंदर किसी भी प्रकार का कोई भी कॉन्टेक्टर यूज़ नहीं किया जाता। इसमें सिर्फ एक MCB होती है जिससे हमारी मोटर ऑन और ऑफ होती है। तो मैं यहाँ पे आपको दोबारा से बता दे रहा हूँ, इसमें किसी भी प्रकार का कॉन्टेक्टर यूज़ नहीं किया जाता है, सिर्फ ये MCB से ऑन और ऑफ होती है। तो यहाँ पर अगर आपको कॉन्टेक्टर वाले पैनल का वायरिंग देखना है तो ऊपर आपको आई बटन में मिल जाएगा, तो वहाँ पे जाके आप उस पैनल का वायरिंग, कॉन्टेक्टर वाले पैनल का वायरिंग देख सकते हो, और मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक दे दूंगा। चलिए अब इसका वायरिंग स्टार्ट करते हैं। वायरिंग स्टार्ट करने से पहले हमारा जो सबसे स्टार्टिंग कैपेसिटर है उसमें आपको दो वायर मिल जाती है, उसमें से आप किसी भी एक वायर को ले लीजिए जो हमारा स्टार्टिंग कैपेसिटर रहता है। फिर जो हमारा रनिंग कैपेसिटर रहता है, रनिंग कैपेसिटर में भी आपको दो वायर मिल जाएंगी, तो उसमें से आपको कोई भी एक वायर ले लेनी है और दोनों स्टार्टिंग कैपेसिटर और रनिंग कैपेसिटर की कोई भी एक वायर को आपस में आपको इस तरह से ज्वाइन कर देना है। यह हमारे मोटर के जो केबल आती है उसका येलो वाला वायर बनता है जो कि स्टार्टिंग कैपेसिटर होता है, और आपको जो हमारी कनेक्शन प्लेट है उसके राइट साइड से दूसरे नंबर का जो पॉइंट है आपको वहाँ पे इस वायर को कनेक्ट करनी है जो कि हमारा येलो वायर मोटर का होता है। तो यहाँ पे जो इसको स्क्रू को मैं लूज़ करूँगा और दोबारा से इसको वायर को अंदर डालने के बाद में स्क्रू को टाइट कर दूंगा। तो यहाँ पे हमारा जो वायर है वो प्रॉपर लग चुका है। ये हमारे मोटर का येलो वाला यानी कि स्टार्टिंग वाला वायर हो चुका है। अब यहाँ पे हम जो है रनिंग कैपेसिटर का वायर ले लेना है। अभी स्टार्टिंग कैपेसिटर के वायर को छोड़ देना है। फिर आपको यहाँ पे रनिंग कैपेसिटर का वायर लेने के बाद में आपको एक और वहाँ पे वायर लेना होगा जो कि 2.5 mm का होना चाहिए या फिर 1.5 mm का होना चाहिए। यहाँ पे मैं 2.5 mm का यहाँ पे वायर ले लेता हूँ और इस वायर को जो है हमारे कैपेसिटर के साथ में ज्वाइन कर देना है। तो यहाँ पे देखिए मैं इस तरीके से यहाँ पे वायर को कैपेसिटर के और जो 2.5 mm का वायर है उसे यहाँ पे पेच लगा देता हूँ। और इसी के साथ में आपको यहाँ पे एक और वायर लेना होगा जो कि 10 mm का होना चाहिए और यहाँ पे आपको उसी जॉइंट में आपको इसे मिला देना है। यहाँ पे हमने टोटल यहाँ पे 3 वायर लगा दी है। अभी हम यहाँ पे इसकी पूरी न्यूट्रल वायरिंग कर रहे हैं। और देखिए जो हमारा कनेक्शन प्लेट है उसके राइट साइड से जो पहले वाला पॉइंट है आपको वहाँ पे डालना है इस वायर को और जो इसका स्क्रू है वो टाइट कर देना है। ये हमारे मोटर के केबल का रेड वाला वायर बनता है जो कि रनिंग वाला वायर होता है। यहाँ पे रनिंग वाला जो वायर है वो रेड कलर का होता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे लगा दिया है। अब आपको क्या करना है, अभी जो येलो वाला वायर है उसे अभी कुछ देर के लिए साइड में रख देना है और दोबारा से हमारा जो 2.5 mm का जो वायर है उसे ले लेना है। और इस वायर को हमें एक और वायर कनेक्ट करनी है जो कि 10 mm की होनी चाहिए। ये हमारा न्यूट्रल वायर होता है। तो यहाँ पे हम जो इसे कोई भी एक 10 mm की वायर लगा देना है और उस वायर के आगे आपको एक और वायर लगानी है। देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पे मैंने क्लिप भी लगा दिया है। अब आपको ये वायर को कनेक्शन प्लेट के राइट साइड से जो चौथे नंबर का पॉइंट है वहाँ पे आपको यहाँ पे लगा देना है, क्योंकि ये न्यूट्रल वायर है। हमारे यहाँ से जो सप्लाई है यहाँ पे न्यूट्रल सप्लाई इसमें कनेक्ट होंगी। उस पैनल के स्क्रू को जो हमारे जो कनेक्शन प्लेट है उस स्क्रू को आपको लूज करके दोबारा से टाइट कर देना है। यहाँ पे हमारा ये कनेक्शन हो जाता है जो कि न्यूट्रल कनेक्शन होता है। अब आपको यहाँ पे देखिए जो येलो वाला वायर हमने छोड़ दिया था, अब इसका देखिए क्या करना है, जो सामने से मुँह उसका आप छील दीजिए और इस वायर को लेके जाना है हमारा जो पुश बटन है ग्रीन वाला, उसके पीछे आपको यहाँ पे दो पॉइंट मिल जाएंगे। दोनों पॉइंट में से आप किसी भी पॉइंट में एक इसे लगा सकते हो। तो चलिए मैं इस वाले पॉइंट के अंदर जो लेफ्ट साइड वाला पॉइंट है उसके अंदर इस वायर को लगाता हूँ। तो इसके जो स्क्रू है पहले मुझे वो ओपन करनी होंगे। स्क्रू को ओपन करने के बाद में देखिए दोनों में से किसी भी एक पॉइंट में मैंने इसे लगा दिया है। इसके अंदर माइनस प्लस ऐसा कुछ नहीं होता है, आप किधर भी लगा सकते हो। स्क्रू को टाइट करने के बाद में हमारा येलो वाले वायर का कनेक्शन हो गया। फिर हमने जो एक और जो वायर कनेक्ट किया था 2.5 mm के साथ में न्यूट्रल वाला, इस क्लिप को जो मैंने इसके ऊपर क्लिप लगाया है इसे हमें जो है लेके जाना है वोल्ट मीटर पे। वोल्ट मीटर में आपको यहाँ पे दो पीछे पॉइंट मिल जाएंगे जो कि आप कोई भी किसी भी पॉइंट पे कनेक्ट कर सकते हो। इसके अंदर भी कोई माइनस प्लस नहीं होता है। मैं वोल्ट मीटर के राइट साइड वाले पॉइंट पे इस वायर को कनेक्ट कर देता हूँ। इसका जो नट है वो उसे दोबारा से लूज करके आपको वायर लगा देना है और नट को जो है टाइट कर देना है। उसी पॉइंट पे आपको यहाँ पे एक छोटी सी 10 mm की वायर कनेक्ट करनी है और इस वायर को हमें कनेक्ट करना होगा इंडिकेटर में। इंडिकेटर के पीछे आपको दो पॉइंट मिल जाते हैं, दोनों पॉइंट में कोई माइनस प्लस नहीं होता है, आप किसी भी एक पॉइंट पे लगा सकते हो। मैं इंडिकेटर के राइट साइड वाले पॉइंट पे से कनेक्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे हमारा जो ये कनेक्शन हो जाता है। इस कनेक्शन के बाद में हमारे आना है स्टार्टिंग कैपेसिटर के ऊपर। स्टार्टिंग कैपेसिटर में अभी एक रेड वाला वायर बाकी है। इस रेड वाले वायर को हमें जो है कनेक्ट करनी होगी पुश बटन में। जो हमारा ग्रीन वाला पुश बटन है उस पर हमें जो है ना कनेक्ट करना है। तो इस का जो है पहले मैं इसे जो है सामने से थोड़ा छील देता हूँ साफ़ करने के लिए। और यहाँ पे देखिए इसे दोबारा से छीलने के बाद में आपको ये कनेक्ट करनी है, जो ग्रीन वाला पुश बटन है वहाँ पे आपको ये लगा देना है। पुश बटन का काम क्या होता है, जो मोटर हमारे जाम या फिर कोई वोल्टेज अगर लो रहता है तो हमारा जो ये स्टार्टिंग कैपेसिटर का करंट है उसको पहुंचाता है मोटर को, अगर आप जब ये पुश बटन को दबाओगे। तो यहाँ पे हमने ये कनेक्शन कर दिया है और यहाँ पे हमारा जो न्यूट्रल वायरिंग है वो पूरा हो जाता है। इसके बाद हम जो है फेस वायरिंग करेंगे और यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। देखिए हमारा यहाँ पे जो है ये येलो वाला पॉइंट होता है और उसके बाद में देखिए मैं आपको ये पैनल के ऊपर भी दिखा देता हूँ। ये देखिए रेड वाला, यहाँ पे बीच वाला येलो, फिर रेड, येलो, ब्लू, उसके बाद में न्यूट्रल और फेस। इस तरीके से हमारे ये मोटर के कनेक्शन होते हैं। तो यहाँ पे मैंने देखिए रेड और येलो का कनेक्शन कर दिया है। अब यहाँ पे हम जो है जो मोटर का कॉमन वाला वायर आता है यानी कि जो ब्लू, वहाँ पे हम जो है इसकी फेस वायरिंग को पूरी कंप्लीट करते हैं। फेस वायरिंग को यूज़ करने के लिए आपको यहाँ पे 1.5 mm या 2.5 mm का वायर को यूज़ करना है। मैं यहाँ पे 1.5 mm का वायर को यूज़ करूँगा फेस वायरिंग करने के लिए।
तो यहाँ पे मैंने एक 1.5 mm का वायर लिया है, उसी के साथ यहाँ पे मैंने एक 10 mm का वायर कनेक्ट किया है। कलर कोई भी चलेगा, कलर से यहाँ पे आपको कोई लेना देना नहीं, सिर्फ आपको गेज सिर्फ 1.5 या 2.5 आपको लेना होगा। फिर यहाँ पे आपको MCB को बाहर निकालना है। जो हमारी MCB है, MCB का जो नीचे वाला पॉइंट है जहाँ से हमारा सप्लाई यानी कि फेज जो है वो अंदर को जाएगा यानी कि इन होगा यहाँ से, तो यहाँ पे जो इसका इनर पॉइंट है तो आपको यहाँ पे ये वायर को कनेक्ट कर देनी है। तो देखिए मैं इस तरीके से यहाँ पे वायर को लगा देता हूँ और जो इसका स्क्रू है दोबारा से टाइट कर देता हूँ MCB का। तो यहाँ पे हमारा जो वायर है वो फिट हो जाता है, यहाँ से हमारा सप्लाई अंदर को जाएगा। और देखिए यहाँ पे मैंने इसे जो है ज्वाइन कर दिया है। अब आपको यहाँ पे MCB को साइड में रख देना है। उसके बाद में हमने जो है उसी वायर को एक और वायर 10 mm की कनेक्ट करनी है, जो कि मैंने ब्लैक वाले के साथ में ब्लू वाली वायर को कनेक्ट किया है। और इसको कनेक्शन प्लेट के राइट साइड से 5वें नंबर पे यानी कि इस वाले पॉइंट पे आपको कनेक्ट करने होंगे। तो इसका जो स्क्रू है थोड़ा मैं लूज़ कर देता हूँ कनेक्शन प्लेट का, और फिर जो हम ये फेस वायर है इस फेस पॉइंट पे लगा देते हैं। और यहाँ पे ध्यान रखना है आपको इसके साथ में एक 10 mm की वायर भी कनेक्ट करनी है जो कि हमारा वोल्ट मीटर में जाएगा। चलिए तो इसका मैं स्क्रू को जो है वो टाइट कर देता हूँ। कनेक्शन प्लेट का स्क्रू टाइट करने के बाद में हमारा ये पॉइंट फिट हो जाता है। अब देखिए उसी से हमने जो है 10 mm की एक वायर कनेक्ट की थी, तो अब इसे लेके जाना है हमारा जो वोल्ट मीटर है उस मीटर का अभी लेफ्ट साइड में एक पॉइंट बचा है, उस पॉइंट पे हमें जो है इस वायर को कनेक्ट करनी है जो कि इस मीटर को फेस करंट देगा। इससे पहले हमने यहाँ पे जो राइट साइड में पॉइंट ज्वाइन किया था वो न्यूट्रल वाला था। इस तरह से हमारा जो है यहाँ पे वोल्टेज शो होगा न्यूट्रल और फेस से। तो ये देखिए मैंने इसका स्क्रू यानी जो इसका नट है वो उसे ओपन करके दोबारा से इसका जो क्लिप है अंदर लगा दिया है। अब इस नट को यहाँ पे मैं जो है अच्छे तरीके से टाइट कर देता हूँ। फिर उसी पॉइंट पे हमें जो है एक 10 mm की एक दोबारा से वायर कनेक्ट करनी होगी, जो कि मैंने यहाँ पे ब्लैक वाली ले रखा है। और इस ब्लैक वाले वायर को हमें कनेक्ट करनी होगी जो हमारा इंडिकेटर का एक पॉइंट बचा है, जिसे हमें जो है फेस वाला पॉइंट देना होता है। हमने पहले इंडिकेटर को एक न्यूट्रल पॉइंट ऑलरेडी दे रखा था, यहाँ पे हम जो है फेस पॉइंट देंगे जिससे हमारा जो इंडिकेटर है वो जलेगा और हमें यहाँ पे इंडिकेट करेंगे हमारा जो पावर सप्लाई है वो पैनल के अंदर आ रही है। तो यहाँ पे ये इतना कनेक्शन कंप्लीट हो गया। इसके बाद में हमें दोबारा से 1.5 mm या फिर 2.5 mm की वायर को ले लेना है। तो यहाँ पे मैं दोबारा से चलिए 1.5 mm की वायर को ले लेता हूँ और इसी के साथ में यहाँ पे मैंने क्लिप भी कनेक्ट कर रखा है। और चलिए इस वायर को हम जो है लगाते हैं। तो हमें इस वायर को MCB में कनेक्ट करनी है। MCB का जो सप्लाई आउट होता है उस वाले पॉइंट पे आपको इसे लगाना है। देखिए इस वाले पॉइंट से हमारा जो सप्लाई है यानी कि जो फेस है वो यहाँ से आउट होता है, तो यहाँ पे हम इस वायर को कनेक्ट कर देंगे। जो नीचे वाला MCB का पॉइंट है वहाँ से सप्लाई इन होगा और इस वाले पॉइंट से आउट होगा, तो ये यहाँ पे आपको ये कनेक्ट कर देना है। फिर जो हमारा MCB के कनेक्शन है वो हो जाते हैं, तो MCB को उसकी जगह पे यहाँ पे फिक्स कर देना है। तो ऊपर MCB में आपको यहाँ पे एक लॉक करने के लिए एक लॉक मिल जाता है, उस लॉक को आपको ओपन करके दोबारा से इसे लॉक कर देना। तो MCB हमारा यहाँ पे परफेक्ट एकदम फिट हो जाएगा। अब जो हमारा MCB से आउट हुआ है फेस, उसको लेके जाना है हमारा एम्पियर मीटर में।
एम्पियर मीटर में आपको दो पीछे पॉइंट मिल जाते हैं जो कि सीरीज पॉइंट होते हैं। तो आप यहाँ पे किसी भी एक पॉइंट में कनेक्ट कर सकते हैं, उसके अंदर ऐसा कोई माइनस प्लस भी नहीं होता है क्योंकि सीरीज कनेक्शन होता है। देखिए इस तरीके से मैं यहाँ पे इस वाले पॉइंट पे इसे कनेक्ट कर देता हूँ और यहाँ पे जो इसका नट है वो लगा देता हूँ। यहाँ पे हमारा जो ये पॉइंट है कनेक्ट हो जाता है फेस। और इसे जो है इस नट को टाइट करने के लिए 8 नंबर का यहाँ पे पाना मैं लगाता हूँ और टाइट कर देता हूँ। फिर देखिए इसी मीटर के पीछे आपको जो दूसरा पॉइंट बचा है वहाँ पे आपको दोबारा से इस तरीके से क्लिप लगा देना है वायर को 1.5 या 2 पॉइंट जो भी आप यूज़ कर रहे हो, और फिर दोबारा से इसका जो नट है वो टाइट करके वायर को हमारा अच्छे तरीके से ज्वाइन कर देना है वहाँ पे। आप देखिए इस पॉइंट का सामने से जो एक मुँह बचा है उसे लेके जाना है हमारा जो कनेक्शन प्लेट है, कनेक्शन प्लेट के राइट साइड से तीसरे नंबर पे, यानी कि हमारे ये मोटर का ब्लू वाला वायर होता है, यहाँ पे जो इसे कनेक्ट करना होगा। तो पहले मैं यहाँ पे वायर को छील देता हूँ थोड़ा, यहाँ पे अच्छी तरीके से इसे साफ करने के बाद में आप देखिए दोबारा से यहाँ पे मैं इसके कनेक्शन प्लेट की राइट साइड से तीसरे नंबर पे यहाँ पे लगा देता हूँ। तो यहाँ पे इस वायर को कनेक्ट करने के बाद में हमारे जो पैनल का वायरिंग है वो पूरा कंप्लीट हो जाता है। तो चलिए इस वाले नट को मैं यहाँ पे टाइट कर देता हूँ, सॉरी स्क्रू को। तो यहाँ पे स्क्रू टाइट कर दिया है मैंने और यहाँ पे हमारा जो वायरिंग है वो पूरा कंप्लीट हो गया है। तो वायरिंग देखिए कुछ इस तरीके से हमारा हुआ है। यहाँ पे हमने न्यूट्रल फेस वायरिंग सब कुछ किया है, क्या साथ में कैपेसिटर, स्टार्टिंग कैपेसिटर सभी यहाँ पे वायरिंग किया है। अब हम जब भी यहाँ पे MCB को ऊपर करेंगे और एक बार पुश बटन दबाएंगे हमारा मोटर ऑन हो जाएगा। वो कैसे ऑन होगा मैं आपको अभी आगे भी बता दूंगा। और यहाँ पे देखिए जो हमने कैपेसिटर इस्तेमाल किया है यहाँ पे वो जो है 0.75 HP के हिसाब से लगा हुआ था। अगर आप 1 HP का पैनल बना रहे हो तो यहाँ पे आपको कैपेसिटर चेंज करने होंगे, जो रनिंग कैपेसिटर है, स्टार्टिंग कैपेसिटर है वो आपको यहाँ पे चेंज करने होंगे। तो देखिए यहाँ पे जो वायरिंग है यहाँ पे इसको थोड़ा मैं टेप लगा देता हूँ। आप चाहे तो यहाँ पे टाई का भी यूज़ कर सकते हैं, जो प्लास्टिक की टाई आती है वो भी आप लगा के यहाँ पे थोड़ा वायरिंग को फिनिशिंग में ला सकते हैं। अभी यहाँ पे मैं जो है टेम्परेरी यहाँ पे टेप लगा देता हूँ। अब इसको जो है मैं कस्टमर के वहाँ पे ले जाता हूँ, इसे फिट करता हूँ, फिर आपको जो है यहाँ पे एक बार मोटर को ऑन करके दिखाता हूँ हमारा जो पैनल है वो परफेक्ट एकदम काम कर रहा है या नहीं। सो यहाँ पे मैंने पैनल को फिट कर दिया और साथ ही यहाँ पे पावर सप्लाई भी दे दिया है। इसके अंदर जो अभी रेड वाली इंडिकेटर आपको जली दिख रही होंगी। और चलिए मैं आपको अंदर से दिखा देता हूँ किस तरीके से मैंने वायर को ज्वाइन किया है मोटर की और पावर सप्लाई की। तो ये हमारी कनेक्शन प्लेट है। लेफ्ट साइड में देखिए जो रेड वाला और ब्लैक वाला वायर है ये पावर सप्लाई की वायर है हमारी, जिसमें रेड वाला फेस वायर है, ब्लैक वाला यहाँ पे न्यूट्रल वायर है। और यहाँ पे हमारी जो मोटर की केबल है इसके अंदर आपको 3 वायर देखने को मिल जाती है, ब्लू, येलो और रेड। जो ब्लू वाली है ये कॉमन वायर है, जो हमारी येलो वाली है ये स्टार्टिंग वायर है और जो रेड वाली है ये रनिंग वायर है। अब चलिए मैं इसके जो ढक्कन को है उसे बंद कर देता हूँ और साथ ही यहाँ पे देखिए इसका एक लॉक मिल जाता है, क्लिप, यहाँ पे मैं क्लिप को लगा देता हूँ और फिर हम जो यहाँ पे मोटर ऑन करते हैं। तो यहाँ पे क्लिप थोड़ा सा प्रॉब्लम दे रहा है लगाने के लिए क्योंकि एक हाथ से मैंने जो है कैमरा पकड़ा हुआ है। चलिए यहाँ पे मैंने लगा दिया इसे और यहाँ पे देखिए हमारा वोल्टेज वगैरह सही है, लेकिन थोड़ा सा वोल्टेज मीटर खराब है इसलिए गलत रीडिंग शो कर रहा है। आपको MCB को ऊपर उठाना है, एक बार पुश बटन को दबाना है, देखिए हमारा मोटर वो ऑन हो जाएगा। अगर आप पुश बटन को नहीं भी दबाते तब भी मोटर आपका ऑन हो जाएगा, लेकिन उस कंडीशन में जब वोल्टेज कम रहता है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and bye bye.